Naya Rasta, अध्याय एक। किशोरावस्था को पार कर यौवन की दहलीज पर खड़ी नीलिमा आईने में अपना चेहरा देखकर कुछ चकित सी मुस्करा रही थी। यौवन की लाली उसके चेहरे पर छा रही थी। अपने आप में वह खोई हुई थी कि तभी उसकी प्रिय सहेली मीनू ने पीछे से आकर उसकी दोनों आँखें बंद कर दी। अपनी आँखों पर मीनू के कोमल हाथों का स्पर्श नीलिमा को एक अजीब सा एहसास दे रहा था। अगले ही पल मीनू उसके सामने आ गई और उसने खुशी से उसके हाथ चूम लिए। नीलिमा ने मीनू से कहा, अरे मीनू, आज तो बहुत प्रसन्न दिखाई दे रही हो, क्या बात है? मीनू ने उसे बताया, मेरा फोटो मेरठ वालों को पसंद आ गया है, कल वे हमारे घर आ रहे हैं। दूसरे ही पल मीनू को सोचते हुए उदास हो गई। इससे पहले भी उसके फ़ोटो पसंद किए गए थे, कई लड़कों ने उसे देखा भी था, लेकिन किसी ने कद की छोटी, किसी ने सांवली बताते हुए उससे शादी करने से इनकार कर दिया था। यह सब याद आने पर उसकी आँखें भर आई। नीलिमा ने उसकी मनोदशा समझते हुए उसका ध्यान बटाने की कोशिश की और अपने कई सारे नए फोटो उसके सामने फैला दिए। नीलिमा की सुंदरता उन तस्वीरों में और भी आकर्षक होकर दिखाई दे रही थी। यह देख मीनू ने उसकी तारीफ करते हुए कहा, नीलिमा, लगता है ईश्वर ने तुझे फुर्सत में बैठकर बनाया है। क्या नाक नक्श है तेरे, और ऊपर से गोरा रंग। वाह, कोई भी जो तुझे देखेगा और तुझसे विवाह करेगा वह वास्तव में बहुत भाग्यशाली होगा। अपनी प्रशंसा सुनकर नीलिमा मन ही मन प्रसन्न तो हुई, पर उसे मीनू के दिल की में छिपी पीड़ा का एहसास भी था। तभी मीनू का भाई रोहित नीलिमा की माँ ने कमरे में प्रवेश किया। दोनों बहुत प्रसन्न दिखाई दे रहे थे। रोहित परीक्षा परिणाम का अखबार लेकर आया था। बात यह थी कि आज एमए का परीक्षाफल निकला था और मीनू जिसमें प्रथम तथा नीलिमा द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण हुई थी। माँ ने इस खुशी में दोनों का मुंह मीठा कराया। प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने की खुशी में मीनू अपना दुख भूल गई और नीलिमा से लिपटकर झूम उठी। मीनू प्रसन्नचित्त होकर भागी भागी अपने घर चली जाती है, लेकिन नीलिमा की आंखों में अब भी मीनू का उदास, हीन भावना से ग्रस्त चेहरा घूम रहा था। पर इसके साथ ही परीक्षा में मिली सफलता के कारण प्रसन्न मीनू का चेहरा भी याद आता रहा। नीलिमा गुनगुनाने लगी, कभी सुख है कभी दुख है, अभी क्या था अभी क्या है। और वह अपनी बिखरी हुई तस्वीरों को समेटकर संभालने लगी।